हाई, तोड़े वी आ गोइंग टू लर्ण स्ट्रेशन अल्गोर्थम फॉर मैट्रिक्स मल्टिप्लिकेशन, नॉर्मल मैट्रिकेशन हम कैसे करते हैं, इफ एक्स और वाई, टू मैट्रिकेशेज हैं, और जेड इसका रिजल्टेंट है, जेड उकल टू एक्स कर लिया है, एक्स वन है और बी जी एक्स टू है, एक्स वन का है, वो मल्टिप्लिकेशन के लिए, जहां भी मल्टिप्लिकेशन है, वहां एक्स वन से एक्स एट तक हमने यूज किया है, तो टोटल अगर इस मल्टिप्लिकेशन में हम देखें, कितने मल्टिप्लिकेशन इ यह place होगा, तो A F का multiplication, फिर B H का multiplication, तो total 8 multiplication हम इसमें perform करते हैं, यह algorithm यहाँ से start होता है, M multiplication, 3 arguments हमने लिए हैं, X जो है matrix है, Y matrix है, N जो है matrix, N cross N matrix जैसे होती है, यह है 2 cross 2, N की value यहाँ 2 है, तो अगर N की value 1 आती है, तो हम क्या करेंगे, X और Y की जो value है, उसको multiply करके, हम return करेंगे, अगर 1 नहीं है, तो हम A, B, C, D जितने values हैं, उसको compute करेंगे, और N की value N by 2 करते जाएंगे, तो ऐसे first multiplication value, second, third, fourth, fifth, five, six, seven, eight तक हम calculate करेंगे, और इसके पास Z11 क्या होगा, इसकी addition value, तो Z11 क्या होगा, X1 प्लस X2, फिर Z212, X3 प्लस X4, Z21, X5 प्लस X6, Z2, X7 प्लस X8, और finally आपको Z return होगर के, result के form में, Z output आ जाएगा, लेकिन stress in matrix multiplication, normal matrix multiplication से थोगा different है, और यह ज़्यादा efficient है, इसमें number of times, जो है, multiplication reduce हो जाते हैं, अगर हम P1 को multiplication की तरह हमने use किया है, A multiply by F minus H, तो, total multiplication आपका P1 से P7 तक होता है, जबकि यहाँ multiplication के लिए, X1 से X8 use होता है, तो इस्ट्रॉसिन का क्या है formula, कि अगर X और Y, दो matrix हैं, तो Z क्या होगा, Z equal to होगा, P6 प्लस P, P आपकी यह value है, multiplication value जो हमने लिखा है, B minus D multiply by G plus H, ठीक है, P6, P5 plus P4 minus P2, उसके बाद यह P1 plus P2, यहाँ क्या होगा, P3 plus P4, और यहाँ क्या होगा, P1 plus P5 minus P3 minus P7, यह आपकी Z की value होगी, resultant matrix की value, और P6, P5, P4 आपको इस value से calculate करना है, यह एक formula है, ठीक है, extraction algorithm का, तो अगर हम इसमें देखें, total आपने कितने multiplication है, इस पूरी algorithm को अगर हम analyze करें, और इसकी complexity find करने, तो हम यह देखेंगे कि, यह आपका constant type में perform हो रहा है, 12 to 15, हमारा addition operator है, और addition operator किसका है, X1 plus X2, और X1 क्या है, A multiply by B, A multiply by E, और A जो है N, अगर N matrix है, N cross N की matrix है, तो आपने X1 के लिए 2 times N by 2 का multiplication किया है, तो इसकी पूरी complexity हो गई आपकी theta N square, ठीक है, क्योंकि यह हो जाएगा N square by 4, that is equivalent to theta N square, और प्लस यह constant time, और यह multiplication operator, तो यह एक recursion की तरह में work कर रहा है, और N by 2 में जा रहा है, तो हर एक का N by 2, N by 2 आपका कितना हो जाएगा, 8 T N by 2, ठीक है, तो constant time plus 8 T N by 2 plus N square by 4, तो इस constant time को हम अगर neglect करें, तो T of N, इसका equation क्या होगा, normal multiplication का 8 T N by 2 plus theta N square, और अगर master method इस पर apply करें, तो that is also equivalent to theta N की power Q, और instruction algorithm में अगर हम देखें, तो instruction algorithm में हमने क्या किया है, 7 multiplication अपलाई किया है, इसका मनलब 7 T N by 2, हर N by 2 के लिए अपलाई किया है, थर्ड और argument आपने इसमें N by 2 मेंशन कर सकते हैं, तो 7 T N by 2 ये भी ये constant time में है, और ये आपका जो है addition है, तो ये addition आपका similar to यहाँ, आपने 4 time addition किया है, N by N square plus 4 का 4 time किया है, यहाँ भी आपने हर एक बार N square by 4 का यहाँ addition किया है, और addition में आपकी complexity चेंज जादा नहीं होती, तो ये आपका equivalent to theta N square ही होगा, इस algorithm की equation क्या होगी, T of N instruction की 7 T N by 2 plus theta N square, और इसको master method से अगर हम solve करें, तो अगर आप देखें, यह 1 T N by 2 था, इसमें एक recursion कम use हो रहा है, तो यह equivalent to आपका होता है, B go of N की power 2.32, that maybe can be say N square, ठीक है, तो हम इसमें देख सकते हैं, कि इसकी complexity lesser है in compared to normal matrix multiplication, तो इस्ट्राशन में algorithm ज्यादा efficient है, किसी भी equation को perform करने के लिए, और यह algorithm के थूँ हमें P6 की value find कर सकते हैं, P4, P2, सब की value, जैसे P1 की value क्या होगी, A multiply by, P1 equal to A multiply by F minus H, ऐसे ही P2 equal to H multiply by A plus B, P3 E multiply by C plus D, P5 A plus D multiply by E plus F, ऐसे करके P1, P2 सब की value find करके, आप इसमें put करेंगे, तो आपको resultant matrix find हो जाएगा, और Z आपका क्या है, X multiply by Y, यह stress and algorithm है, जो की normal algorithm से, normal matrix algorithm से ज्यादा efficient है, Thank you.